दोस्तों, अगर आप लोगों को असल जिंदगी में दरिंदगी देखनी है तो जंगल में देखिए, क्योंकि यहाँ पर किसी भी जुल्म के लिए कोई सजा नहीं होती और ना ही किसी को कोई सजा मिलती है। इसका मतलब साफ है कि जानवर अपनी जान खुद बचाएगा। आज हम आपको दिखाएंगे जंगल में कुछ खतरनाक शिकारियों को शिकार करते हुए, लेकिन वीडियो शुरू हो उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर करें और इसके साथ ही offbeat पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। हम वीडियो शुरू करते हैं कोमोडो ड्रैगन के साथ, क्योंकि हमें नहीं लगता कि जंगल में इसका शिकार कोई कर सकता है, क्योंकि यह देखने में ही इतना ज्यादा खतरनाक लगता है और मुख्य रूप से ये भेड़, बकरी या फिर हिरन को अपना शिकार बनाता है। और अक्सर देखने को ये भी मिलता है कि ये एक साथ मिलकर किसी न किसी जानवर पर हमला कर उसे मार डालते हैं। उसका शिकार करने का तरीका अलग इसलिए है क्योंकि इसके काटने से इसके शिकार के शरीर में जहर चला जाता है, जिसके बाद वो भागने में भी असहाय हो जाता है, जिसके बाद ड्रैगन अपने शिकार को नोच नोच कर खाने लगता है। इसे फर्क नहीं पड़ता कि इसका शिकार जिंदा है या मर गया, जिसके चलते हम कह सकते हैं कि यह भी जंगली कुत्तों या फिर लकड़बग्गों से कम नहीं होता। वैसे आप लोगों ने भेड़िए के बारे में काफी कुछ सुना होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को पता होगा कि भेड़िया शिकार करने में बिल्कुल जंगली कुत्तों जैसा होता है, क्योंकि यह भी उन्हीं की तरह झुंड में वार करते हैं, जिसके बाद शिकार का जो हिस्सा उनके हाथ लगता है ये उसे वहीं से काटना शुरू कर देते हैं। अक्सर भालू जैसे बड़े जानवर भी इन भेड़ियों से नहीं बच पाते, जिसके चलते उनका भी शिकार हो जाता है। वैसे बात अगर लकड़बग्गे की की जाए तो वो भी बड़े ही अजीब शिकारी होते हैं, जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि वो काफी ज्यादा हिम्मत वाले और काफी ज्यादा क्यूरियस किस्म के जानवर हैं। इनकी इसी खासियत के चलते ये अपने से बड़े जानवर को भी बड़ी आसानी से मार डालते हैं। वैसे ये उन जानवरों में से हैं जो कि शिकार करते समय सब्र कर पाते हैं और हमला करने का सही इंतजार करते हैं, और जैसे ही मौका मिलता है ये अपने शिकार पर हमला कर देते हैं। लकड़बग्गे अक्सर अपने झुंड के साथ ही शिकार करते हैं, जिसके कारण यह अपने शिकार को बड़े ही आसानी से मार डालते हैं। एक साथ हमला करने पर इनकी ताकत काफी ज्यादा बढ़ जाती है और इन्हें शिकार करने में कोई दिक्कत का सामना भी नहीं करना पड़ता। और अन्य जानवरों के सामने इनका साइज भी हद से ज्यादा छोटा होता है। ऐसे में अगर ये अकेले शिकार पर चले जाएं तो शायद ही इनके हाथ कुछ लग पाएगा। और अक्सर देखा गया है कि ये इतने ज्यादा निर्दयी होते हैं कि ये अपने शिकार पर लगातार हमला करते रहते हैं और उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि वो जिंदा है या मर गया, वो उसे खाना शुरू कर देते हैं। जायंट पेट्रियल यह सबसे खतरनाक बर्ड्स में से एक है, जिसे मुख्य रूप से पेंगुइन खाना काफी ज्यादा पसंद है। इसके अलावा ये प्रमुख रूप से खरगोश और मछलियों को भी बड़ी ही दिलचस्पी के साथ अपना शिकार बनाते हैं। इनका शिकार करने का तरीका भी काफी ज्यादा कमाल का है। ये बर्ड्स अपने शिकार को मारने के लिए अपनी चोंच से उसकी गर्दन पर वार करने शुरू कर देते हैं और तब तक जब तक कि इनका शिकार अपनी आखिरी सांस न ले ले।
सबसे पहले ये जानवर एक साथ मिलकर ग्रुप बनाते हैं, जिसके बाद सबसे पहले छोटे जानवरों पर हमला करना शुरू करते हैं ताकि इन्हें ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े। और इनके सामने अक्सर पेंगुइन के छोटे बच्चे आते हैं जो इनका शिकार बन जाते हैं। इनके बीच ना आए, इसके लिए इन बर्ड्स के बाकी मेंबर अपने पंख उठाकर उन्हें डराने की कोशिश करने लगते हैं, जिससे वो लोग डराने में कामयाब भी हो जाते हैं। दोस्तों वैसे तो बबूल काफी ज्यादा शांत किस्म के जानवर हैं, लेकिन देखा गया है कि अन्य जानवरों से काफी ज्यादा गुस्सैल किस्म के हैं। ये मुख्य रूप से शिकारी प्रवृत्ति के बंदर हैं, जिसमें हम कह सकते हैं कि इनके अंदर शिकार करने की काबिलियत कूट-कूट कर भरी है और इन्हीं कारणों के चलते ये अक्सर उड़ते हुए फ्लेमिंगो बर्ड्स को भी बड़ी आसानी से पकड़ लेते हैं। वहीं अक्सर इन्हें शेरों के बच्चों को चोरी करते हुए भी देखा गया है। जब भी इनके हाथ कोई शिकार लगता है तो ये तुरंत उसे चीरने फाड़ने लगते हैं, जिसके बाद बड़े ही मजे से अपने शिकार का आनंद लेते हैं। दोस्तों यह इस वीडियो का पार्ट वन था। अगर आप लोग पार्ट टू भी देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अभी तक ऑफ बीट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ।